वेलकम तो twinkle recipes.com आज हम बना रहे है ओनियन कैप्सिकम रोल्स इसके लिए मैं चाहिए प्याज चीज बोईल पोटेटो शिम्ला मिल्च मैगी मसाला एंड मैंने कुछ ब्रेड्स लिए जिसके मैंने कॉर्नर्स काट लिए मसाला बनाने क्लिए हम लोग लेंगे मैश्ड पोटे प्याज शिम्ला मिर्च आप चाहे तो आलू एकदम कम भी ले सकते हैं सिर्फ पाइंड करने को अब इसमें एड़ करेंगे लाल मिल्च पाउडर नमक एंड लास्ट में मैगी मसाला अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो यह अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब इसे हम साइड में रख देंगे अब जो मैंने ब्रेट्स ली थी उसको हम लोग वन बाई वन फ्लेट करेंगे इदम बारीक पतला होना चाहिए यह ब्रेट ताकि हमको रोल्स बनाने में इजी जाए इंध्यान रखे इसमें ताजी ब्रेटी हमको यूज करना है सो ब्रेट्स न मसाला दोनों रेडी है अब बाई वन ब्रेट में हम लोग मसाला लगाएंगे मसाला थोड़ा हमको दबा दबा के लगाना है ताकि जादा मोता लेयर ना बने इंड गैप हम लोग छोड़ रहे हैं ताकि हम लोग डोग डोग चिपका सकें जाए पानी यह चमच पानी मैने इसमें डाल दिया अब इसका रोल बनाएंगे एंड धियान रखिए कि एंड इसका अच्छी से चपकना चाहिए सो ये एक रोल रेडी है ऐसे ही करके हम लोग सारे रोल्स बनाएंगे सो रोल्स रेडी है अब हम तवे में ओईल लगाके इससे सेखना स्टार्ट करेंगे सेखते समय हमें उच बातों का ध्यान रखना है सबसे पहले तो इसे अच्छी तरह से हर साइड गुमाते रहेए और गुमाते समय ओईल जरूर लगाए जैसे आप देख रहे हैं इसमें हलका लाइट ब्राउन कलर आते जाएगा ऐसे ही हमें सारे साइड इसके करने सारे साइड लाइट ब्राउन होने के बाद यह हम लोंका एकदम रेडी है सर्व होने के ले थैंक्स फो वाचिंग आर वीडियो प्लीज सबस्क्राइब तो आर चैनल ट्विंकर्रेसिपीज डॉट को